गुरुवार को कांग्रेस के वरिष्ठ विधायक गोविंद सिंह ने चुनाव आयोग द्वारा सीईसीबी ड्यूटी की रिपोर्ट पर अफसरों पर कार्यवाही के निर्देश को लेकर कहा कि pmmodi और सीएम शिवराज प्रजातंत्र की हत्या करने पर उतारू हैं। भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा से भिन्न लोगों को झूठे झूठे मुकदमों में फंसाकर षड्यंत्र पूर्वक उनका राजनीतिक करियर नष्ट कर रहे हैं। उन्होंने उदाहरण देते हुए कहा कि पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम पर झूठा केस लगाकर उन्हें 90 दिन जेल में रखा गया और उसके बाद उन पर कोई आरोप सिद्ध नहीं हुआ। वहीं कैलाश विजयवर्गीय द्वारा दिए गए बयान को लेकर उन्होंने कहा कि देश में pmmodi और अमित शाह किसी निर्वाचित सरकार को चलने नहीं देना चाहते हैं। हिटलर के पदचिन्हों पर चलने की उनकी विचारधारा है। साथ ही नगरीय निकाय चुनाव को लेकर कहा कि प्रदेश अध्यक्ष kamal nath ने कमेटियां बनाकर कार्यकर्ताओं को काम करने के निर्देश दे दिए हैं।
भारतीय जनता पार्टी के मुखिया मोदी जी और मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह जी प्रजातंत्र की हत्या करने पर उतारू हैं। भारतीय जनता पार्टी के विचारधारा से भिन्न विचारधारा के लोगों को धीरे धीरे झूठों मुकदमे फंसाकर, षड्यंत्र के तरीके से फंसाकर आपराधिक मामलों में राजनीतिक करियर बर्बाद करके प्रजातंत्र को नष्ट कर रहे हैं। चिदम्बरम जी जो गृहमंत्री रहे, उनके ऊपर आरोप लगाया गया। करीब नब्बे दिन उनको जेल में रखा गया और उसके बाद उन पर कोई आरोप नहीं लगाया गया। इसी प्रकार पूरे प्रदेश में शिवराज सिंह जी चौथी बार मुख्यमंत्री के बनने के बाद उनको अपनी गरिमा का ख्याल रखते हुए किसान के बेटे हैं, सामान्य परिवार से, गरीब परिवार से वो लोग आए, हम लोग भी आए। उनको इतना सत्ता में आके मदांध नहीं हो जाना चाहिए। लोगों पे मुकदमे लगा रहे हैं, हर जिलों में हाहाकार मची हुई है। विरोधी कांग्रेस से संबंधित लोगों को उनके मकान तोड़े जा रहे हैं। दतिया में पूरी तरह से राजनीतिक कार्यकर्ताओं को जो कांग्रेस पार्टी के उनको जेलों में ठूंस के जेलों में जाके डाल के पिटाई करवाई जा रही है। इस प्रकार पूरा तरह से जो हिटलर
ये ये बदले की कार्रवाई कह सकते हैं क्या?
सौ प्रतिशत बदले की कार्रवाई और प्रजातंत्र की हत्या कराने का प्रयास है, ताकि इनके सामने कोई भारतीय जनता पार्टी के कोई आवाज़ न उठा पाए।
हर खबर की ताज़ा नोटिफिकेशन के लिए जुड़े रहिए khabar 100 के साथ। बेल आइकन दबाइए और khabar 100 की सारी नोटिफिकेशन पाइए।